Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि विश्व के विभिन्न देशों ने कहाँ कहाँ अपने उपनिवेश स्थापित किए हैं। ये जो टॉपिक है ये मैंने Class-10th की न्यू एनसीईआरटी से लिया है और चैप्टर नंबर 7 से लिया है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कहाँ पर जो उपनिवेश हैं वो बनाए गए अलग-अलग कंट्रीज़ के द्वारा। तो इसमें जानेंगे हम ये सब। इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि उपनिवेश क्या है। तो किसी भी संपन्न और शक्तिशाली देश द्वारा किसी गरीब देश में अपने आर्थिक हितों के लिए उस पर अपना व्यापार जैसी शर्तों को लागू करना, यहाँ या वहाँ पर साम्राज्य स्थापित करना उपनिवेश कहलाता है। वो गरीब देश उस अमीर देश का या शक्तिशाली देश का। तो इसके जो क्वेश्चंस हैं वो मैंने अलग-अलग कंट्रीज यानी कि सभी देशों ने, संसार भर के सभी देशों ने अपने उपनिवेश बनाए हैं, तो सब हम सिलेबस सीखेंगे। जैसे सबसे पहले क्वेश्चन लिखा है मैंने, डचों ने अपने उपनिवेश कहाँ स्थापित किए हैं? तो ये हैं जावा, सुमात्रा, बोर्नियो और मलक्का पर। डच ने अपने सबसे पहले कारखाना कहाँ खोला, वह कब यह उनका महत्वपूर्ण केंद्र बना है? तो ये उन्होंने सबसे पहले कारखाना खोला है बेंटम में। और महत्वपूर्ण केंद्र कब बन के आया है? तो ये 1602 ईस्वी में पुर्तगालियों को हराया उन्होंने, ठीक है, और तब इसको महत्वपूर्ण केंद्र बनाया है। जकार्ता और मलक्का पर डच ने कब कब्जा जमाया? तो ये कब सफलता सफल हुए हैं? 1619 ईस्वी में तो जकार्ता पर, और 1641 ईस्वी में मलक्का द्वीप पर डच कब्जा जमाने में सफल हुए हैं। पुर्तगाली नाविक ने भारत में कब या कहाँ पर अपने अपने स्थापित किए हैं? तो ये पुर्तगाली नाविक था वास्को डी गामा, जो भारत में आया था, और इसी वास्को डी गामा ने भारत की खोज भी की थी। ये समुद्री मार्ग से आया था 1498 ईस्वी में, व्यापार के उद्देश्य से कालीकट नामक स्थान पर पहुंचा। ये बंदरगाह होती थी उस टाइम पे, और गोवा, दमन द्वीप और दादर नगर हवेली में इन्होंने अपने अपने स्थापित किए हैं। नेक्स्ट है, भारत और विश्व में फ्रांसीसी बस्तियों को किन किन स्थानों पर स्थापित किया गया है? तो भारत में कौन सी जगह है ये? ये है पांडिचेरी, चंद्रनगर, कालीकट, मॉरिशस और माही में। नेक्स्ट है, पांडिचेरी और कालीकट में फ्रांस ने अपनी बस्ती कब स्थापित की? तो दोनों जगह ये फेमस है और यहीं पे उनकी ज़्यादा बस्तियां थी। तो 1674 ईस्वी में तो पांडिचेरी में, और कालीकट में फ्रांसीसियों ने 1739 ईस्वी में अपनी बस्ती स्थापित की है। फ्रांसीसी कंपनियों ने मॉरिशस पर कब अधिकार किया? तो ये किया है 1721 ईस्वी में। चीन और कंबोडिया पर फ्रांस ने कब अपने अपने स्थापित किए हैं? चीन और कंबोडिया, चीन और कंबोडिया के भी तो कुछ हिस्से थे आ, अलग कंट्रीज। तो अठारह सौ बासठ ईस्वी में चीन पर फ्रांस ने उपनिवेश स्थापित किया है और कंबोडिया पर अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। इसी तरह से जर्मनी जर्मनी देश ने भी अपने उपनिवेश बनाए हैं। तो किन स्थानों पर? ये हैं कैरोलिन द्वीप और मार्शल द्वीप पर। रूस ने कौन से देशों में अपने उपनिवेश बनाए हैं? तो रूस ने खोकंद, बुखारा, खीवा, ताशकंद, समरकंद को रूस में मिला लिया, जबकि व्यापार के उद्देश्य से इन देशों में उन्होंने एंट्री की थी। नेक्स्ट लेते हैं चीन के लियोतिंग प्रांत ने रूस ने किस प्रकार व्यवस्था की? तो जो चीन का लियोतिंग प्रांत है वहाँ पर ठेका व्यवस्था, जैसे कि 1818 ईस्वी में रूस ने लियोतिंग प्रांत में 25 वर्ष का ठेका लिया, यहाँ पर व्यापार करने की अनुमति, जैसे कि भारत में हुआ था। पहले अंग्रेज जो आए थे उन्होंने वहाँ पहले दीवानी प्राप्त की और धीरे धीरे वहीं पे अपना शासन भी करने लगे। चीन के कोरिया और फार्मासा द्वीप पर किसने और कब अधिकार किया है? तो ये अठारह सौ पचानवे ईस्वी में जापान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, चीन के साथ कौन से देशों के बीच अफीम युद्ध हुए हैं? तो ये है अठारह सौ उनतालीस से बयालीस ईस्वी में और अठारह सौ चौवन से अट्ठावन की ईस्वी में इंग्लैंड के साथ अफीम युद्ध हुआ है और इस युद्ध के बाद ही चीन ने भारत से व्यापार करने की अनुमति दी थी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम, अफ्रीका को अंध महाद्वीप क्यों कहा जाता है? अफ्रीका को अंध महाद्वीप, अंध मीन्स अंधा, तो क्यों कहा गया है? अफ्रीका के लोगों को बहुत कम ज्ञान होने के कारण ही वहाँ पे ज्ञान की कमी थी, तो इस ज्ञान के कारण ही उन्हें अंध महाद्वीप की श्रेणी में रखा गया है। अफ्रीका पर कौन से देशों ने अपने अपने स्थापित किए हैं, किस कौन से देश अफ्रीका की लूट में शामिल हुए हैं, क्योंकि अलग अलग कंट्रीज ने वहाँ अपना हिस्सा लिया है, तो उसको हम कहेंगे अफ्रीका की लूट। इतिहास में इसे अफ्रीका की लूट के नाम से जाना जाता है। तो ये थे Belgium, England, France, Germany, Italy और पुर्तगाल को। बेल्जियम का कौन सा शासक था और कब अफ्रीका पर अधिकार करने में वो सक्षम हुआ? तो ये था अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में उन्होंने अफ्रीका पे कब्जा किया है बेल्जियम वासियों ने, लेकिन सम्राट है ये लियोपोल्ड द्वितीय और इसकी भी सहायता ली है हेनरी स्टेनले एक नामक व्यक्ति था, तो उसने कांगो नदी पर वो कब्जा जमाने में सफल रहा है। कांगो नदी के आसपास के क्षेत्रों को क्या नाम दिया गया है? तो 1908 में इसे कांगो फ्री स्टेट नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया है? जो कांगो नदी का नियर बाई एरिया है उसको कांगो फ्री स्टेट नाम दिया गया है और ये बेल्जियम का उपनिवेश रहा है।
अफ्रीका के कौन से भागों पर इंग्लैंड ने अपने उपनिवेश बनाए हैं? तो अफ्रीका का कौन सा हिस्सा इंग्लैंड को मिला है? तो ये मिला है Cape of Good Hope, Natal, Transvaal और ऑरेंज फ्री स्टेट। दक्षिण अफ्रीका के संयुक्त प्रांत में कौन से क्षेत्रों को मिलाया गया? तो इसमें 1909 ईस्वी में Cape of Good Hope, Natal, Transvaal और ऑरेंज फ्री स्टेट को, जो कि अंग्रेजों के अधीन थे। नेक्स्ट है अफ्रीका में इंग्लैंड के सबसे महत्वपूर्ण कौन से प्रदेश थे? तो ये थे मिस्र और उड़ान। फ्रांस ने अफ्रीका के किन क्षेत्रों पर अपना प्रभाव जमाया है? तो ये हैं अल्जीरिया, ट्यूनीशिया, सेनेगल, मोरक्को, पश्चिमी गिनी और मेडागास्कर। पुर्तगाल वासी अफ्रीका की लूट में किन स्थानों पर अपना अधिकार जमाने में सफल होते हैं? तो ये पुर्तगाल वासी हैं कांगो के निकट अंगोला नामक बस्ती और मोजाम्बिक में। ठीक है, अंगोला एक बस्ती होती थी और मोजाम्बिक में उन्होंने अपना अधिकार बनाया है। जर्मनी का कौन सा चांसलर ऐसा था जो कि उपनिवेशवाद के खिलाफ था, वो नहीं चाहता था कि वो उपनिवेश बनाए, तो ऐसा चांसलर था बिस्मार्क। लेकिन कुछ राजनीतिक दबाव के कारण उसने उपनिवेश स्थापित करने पड़े। तो अठारह सौ तिरासी ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका में उसने भी अपने उपनिवेश स्थापित किए हैं। प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ, कब समाप्त हुआ? तो ये युद्ध शुरू हुआ था 1914 से 1918 ईस्वी के बीच में जारी रहा। धन निष्कासन का सिद्धांत कब और किसने दिया? तो ये भारत में दिया था। भारत का जो धन है वो इंग्लैंड जा रहा था, तो इस व्यवस्था से दादा भाई नौरोजी बहुत नाराज थे और उन्होंने इस पे पुस्तक लिखी है धन निष्कासन का सिद्धांत। नेक्स्ट है दादा भाई नौरोजी ने धन निष्कासन का सिद्धांत कौन सी पुस्तक में दिया है? तो वो पुस्तक कौन सी है? तो ये पुस्तक है poverty and un British rule in India. ठीक है, सत्रह सौ अट्ठावन से पैंसठ के बीच कितनी संपदा इंग्लैंड भेजी गई? तो कितना पैसा हमारा इंग्लैंड भेज दिया गया था? तो ये उस टाइम पे लगभग साठ लाख पाउंड की संपत्ति इंग्लैंड भेज दी गई थी। भारत में अंग्रेजी शिक्षा कब लागू की गई? तो ये अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में लॉर्ड मैकाले के प्रस्ताव के द्वारा। भारत के प्रसिद्ध प्रशासक व लेखक रमेश चंद्र ने किस पुस्तक पर आर्थिक विचारों को प्रकाशित किया है? तो ये जैसे कि दादा भाई नौरोजी ने किया है, उसी तरह से इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया में उन्होंने अपने आर्थिक विचारों का वर्णन किया है।
ये भी इंग्लैंड में जो धन निष्कासन हो रहा था तो उस समस्या से परेशान होकर उन्होंने लोगों को जगाने के लिए भारत की इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया पुस्तक में वर्णन किया भारत की स्थिति का। एशिया पर साम्राज्यवाद का क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ा? तो क्या प्रभाव पड़ा? जैसे कि सकारात्मक भी प्रभाव होते और नकारात्मक भी। तो पॉजिटिव इफेक्ट में सड़कों का निर्माण हुआ, जैसे कि इंडिया में हुआ था रेल मार्ग जो मुंबई से थाना के बीच पहली ट्रेन चली थी, तो ये अठारह सौ तिरपन ईस्वी में चली थी। तो इसीलिए उन्होंने अपने साम्राज्यिक हितों को पूरा करने के लिए रेल मार्ग का निर्माण कराया था। यातायात के साधनों का भी विकास हुआ और उद्योगों का विकास हुआ। अपने कच्चे माल को ले जाने के लिए तो रेल मार्ग बिछवाए थे उन्होंने, और इसी तरह से यातायात के साधन उस सामान को ले जाने के लिए ज़रूरत थी। नेक्स्ट है एशिया पर साम्राज्यवाद का नकारात्मक प्रभाव क्या पड़ा? जैसे कि अभी अभी हस्तशिल्प उद्योगों का, जो देश में छोटे मोटे बहुत उद्योग धंधे थे तो वो उद्योग क्या है वो समाप्त हो गए। क्यों? क्योंकि सारा काम मशीनों से हो गया था, इसलिए उस शिल्प उद्योगों का पतन हुआ और भारतीय धन का निष्कासन इंग्लैंड में हुआ। तो ये सब नकारात्मक प्रभाव थे। तो इस वीडियो में लगभग ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। So if you like my video please share and subscribe my channel. Thanks for watching the video.